Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड हिंदी का चैप्टर meethi sarangi के क्वेश्चन आंसर। इसका हम रीडिंग पार्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सारंगी की मिठास। गांव वाले कहते थे कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है? सही बात पर आपको राइट का निशान लगाना है। तीन ऑप्शंस दिए हैं, सारंगी चखने पर मीठी थी, या सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी, या सारंगी के आसपास मधुमक्खियाँ भिनभिना रही थीं। तो अगर आपने इसका रीडिंग पार्ट कर लिया होगा तो आप इजीली इसमें टिक लगा सकते हैं, और अगर आपने नहीं किया है ना तो आप सबसे पहले वो वाला पार्ट देख लीजिए, उसके बाद क्वेश्चन आंसर वाला पार्ट देखिए, क्योंकि आप इजीली फिर आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? ये सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी, इसीलिए गांव वाले क्या कहते थे, कितनी मीठी सारंगी है। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद आपसे पूछा है, अब तुम समझ गए होगे कि गांव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे, अब बताओ कड़वी बात का क्या मतलब है। देखिए, अब हमने इस ऑप्शंस में देखा और हम समझ गए कि गांव वाले meethi sarangi क्यों कहते थे। अब हमें ये बता, बताना है कि कड़वी बात को हम क्या कहेंगे। तो इसका हम आंसर देखो कैसे देंगे। कड़वी बात का मतलब है जो सुनने में अच्छी ना लगे, ठीक है, उसको हम कड़वी बात कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कहानी से। आप अपनी बुक ओपन कर लीजिए, वहाँ आपको सारे क्वेश्चंस दिखते जाएंगे, उसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन पहले अपने मन से लिखिए, फिर आप ये मेरा वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जैसे मैंने इसमें लिखा है भोला, इसमें पहला क्वेश्चन है भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहे हैं, उसको ऐसा क्यों लगा भोला को? तो इसका आंसर हम लिखेंगे भोला ने सारंगी को मुंह से चाटा तथा उसके छेद को अपने मुंह के पास ले जाकर उड़ेला भी, किंतु उसे कहीं से भी मिठास नहीं मिली। तब उसे लगा कि सभी गांव वाले झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि भोला जो है वो क्या समझ रहा था कि भाई जो सारंगी है, ठीक है, वो मीठी है, ऐसा नहीं था, लेकिन जो सारंगी से जो धुन निकलती है, आवाज़ निकलती है, गांव वालों उसको मीठा बोल रहे थे। ठीक है, इसलिए इसको क्या लग रहा था ये गांव वाले तो सभी के सभी झूठे हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है भोला को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया। इसका आंसर में हम क्या लिखेंगे, क्योंकि भोला को संगीत का कोई ज्ञान नहीं था, इसलिए उसे उसका स्वाद नहीं मिल पा रहा था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे किसी मीठी चीज़ के खाने से मुंह मीठा हो जाता है, उसी प्रकार से सारंगी को सुनकर मुंह मीठा हो जाना चाहिए। क्योंकि भोला संगीत के बारे में कुछ नहीं जानता था, इसलिए उसे क्या लग रहा था कि जैसे जैसे सारंगी बजेगी तो उसका मुंह मीठा हो जाएगा, इसीलिए सारे लोग meethi sarangi बोल रहे हैं। ठीक है, इसलिए उसको नहीं पता था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है भोला ने किस किस तरह से ये जानने की कोशिश की कि सारंगी मीठी है। सबसे पहले भोला ने सारंगी की खोल को उतार कर उसे चाटा। तो जो सारंगी की खोल यानी सारंगी का जो कवर था उसको उतारा और उसने फिर सारंगी जो थी उसको चाटा, फिर उसके छेद को मुंह के पास ले जाकर उड़ेला। यानी जैसे हम ग्लास में पानी भरेंगे तो अपने मुंह के पास जाके ऐसे करते हैं ना, उड़ेलते हैं ना, ठीक है, मतलब मुंह में जाके ऐसे धक्का सा दे, देते हैं। तो उसी तरह उसने क्या किया, वो सारंगी उठाई और अपने मुंह के पास उड़ेल दिया, ठीक है। ऐसे उस, उसे लगा कि इसमें से कुछ बूंद टपकेगा तो उसको स्वाद मिल जाएगा, परंतु इसके बावजूद भी उसे कुछ भी स्वाद नहीं मिल पाया, ठीक है। ऐसे ऐसे उसने कोशिश की। उसके बाद सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा? तो इसका आंसर हम लिखेंगे, सारंगी वाले ने सारंगी की सुरक्षा के लिए उस पर खोल चढ़ाया होगा ताकि उस पर धूल मिट्टी पानी इत्यादि ना पड़े, ठीक है। उसके बाद है आपसे और किन किन चीज़ों पर खोल चढ़ाया जाता है, तो आप ये बताइए कि और कौन कौन सी ऐसी चीज़ होती है जिस पर हम कवर चढ़ाते हैं या खोल चढ़ाते हैं। वो जैसे मैंने यहाँ कुछ ऑप्शंस दिए हैं, जैसे तकिया हुआ, सोफ़ा हुआ, हारमोनियम हुआ, गिटार हुआ, रजाई हुआ इत्यादि पर हम कवर चढ़ाते हैं यानी खोल चढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा है गाओ बजाओ। आपको ऊपर बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट के नाम दिए हैं, ठीक है, जैसे कि सारंगी हुआ, ढोलक हुई, इकतारा, तबला, बांसुरी, शहनाई, डफली, सितार, गिटार, हारमोनियम। बच्चों आपको ये बताना है कि आपने इन सारे इंस्ट्रूमेंट्स में, मतलब जिसमें से धुन निकलती है, आवाज़ निकलती है, उनमें से आपने कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट, कौन कौन सी चीज़ें आपने देखी हुई हैं, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऊपर संगीत, संगीत के बाजू के नाम लिखे हैं। इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इनके नाम सही जगह पर लिखो। तो तार छेड़कर मतलब तार से बजता है कोई चीज़, जैसे कि सारंगी थी वो उसमें तार थे, उससे बजा रहा था वो, ठीक है। जैसे ढोलक हुई, उसमें हमें हाथ से थाप देनी पड़ती है, ठीक है, यानी हाथ से उसको मारना पड़ता है तब वो बजती है। तो इसी तरह यहाँ बहुत सारे बाजों के नेम हैं, ठीक है, बहुत सारे बाजों के नाम हैं, तो वो हमें बताना है कि कौन से तार वाले बाजे हैं और कौन से थाप वाले। तो यहाँ हम ये तार वाले जो भी होंगे वो यहाँ लिखेंगे, जैसे हमने लिखा है गिटार, इकतारा, सितार, सारंगी, ठीक है। इन सभी में तार होते हैं, तार के थ्रू इसमें से म्यूज़िक निकलता है, ठीक है। उसके बाद थाप वाले, यानी जिसे हम हाथ से बजाते हैं, वो हुआ ढोलक, ढपली, तबला, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा जैसे बांसुरी हुई, ठीक है, शहनाई हुई, इन्हें हम मुंह से बजाते हैं, हारमोनियम हुआ, तो ये अन्य में हम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा, ऊपर लिखे बाजों को जगह जगह पर बजाया जाता है, सोचकर लिखो इन जगहों पर क्या क्या बजाया जाता है। तो ऊपर जो हमने बाजे देखे इतने सारे, जैसे ये सारंगी, ढोलक, इकतारा, तबला, बांसुरी, शहनाई, ये सारी चीज़ें कहीं कहीं जगह पर बजाया जाता है। तो कौन सी चीज़ कहाँ बजाई जाती है, आपने कहाँ सुना है, आपको उसके अकॉर्डिंग लिख देना है। जैसे यहाँ लिखा है रेलगाड़ी या बस में, क्या आपने कभी देखा है, कभी आप रेलगाड़ी में गए हैं यानी ट्रेन में गए हैं या बस में गए हैं तो वहाँ कोई चीज़ क्या बज रहा है, या बहुत सारे लोग आते जाते हैं ना तो बजाते रहते हैं, तो उनमें से आपको क्या दिखाई दिया वो आपको बताना है। जैसे मैंने यहाँ ऑप्शन में लिखा है बांसुरी और इकतारा, आप तो चाहें कुछ अलग भी लिख सकते हैं अगर आपने कुछ और देखा हो तो, ठीक है।
घर पर किसी अवसर पर, तो घर पर अगर कोई अवसर होता है, कोई त्यौहार होता है, कहीं शादी होती है, तो हम देखते हैं कि ढोलक बजती है, शहनाई बजती हैं, तो ये हो गया। भजन कीर्तन जब होता है तो हारमोनियम, ढोलक, तबला भजन कीर्तन में बजती है। उसके बाद स्कूल में किसी अवसर पर गिटार भी बजता है, हारमोनियम भी बजती है, ठीक है। आप चाहें तो इनके अलावा भी लिख सकते हैं, आपके स्कूल में क्या बजता है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारा, इस कहानी में मिठास की बात है, तुम्हें कौन-कौन सी मिठाई यानी मीठी चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो आपको कौन-कौन सी ऐसी चीज़ है जो मीठी है होती है, वो कौन-कौन सी चीज़ आपको अच्छी लगती है वो आपको यहाँ लिखना है। मैं यहाँ सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रही हूँ। जैसे मैंने यहाँ लिखा है मुझे खीर, हलवा, रसगुल्ले, काजू कतली, गुलाब जामुन इत्यादि चीज़ें अच्छी लगती हैं। आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगती है वो आपको यहाँ लिखना है। उसके बाद है, क्या खाने की चीज़ें सिर्फ मीठी हुई होती हैं, मीठे के अलावा उनका और क्या-क्या स्वाद होता है। तो आपको बताना है कि जो खाने की चीज़ होती है वो सिर्फ मीठी होती है, ऐसा नहीं होता। खाने की चीज़ें तो बहुत प्रकार की होती हैं। तो आप लिखेंगे नहीं, खाने की चीज़ें सिर्फ मीठी ही नहीं होती, इनका स्वाद नमकीन, कड़वा, तीखा या खट्टा भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा है, अब नीचे लिखी खाने पीने की चीज़ों को स्वाद के हिसाब से लगाओ। अब जैसे यहाँ लिखा है आम, मिर्च का अचार, जलजीरा, नींबू, शहद, चीनी, नमक, दूध, आंवला, करेला, अदरक। तो इनको हमें स्वाद के स्वाद अनुसार लगाना है, ठीक है। जैसे आम हुआ मीठा होता है, शहद मीठा होता है, चीनी, दूध, तो ये दूध चीनी मिक्स होके मीठा बन जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमने एक में रख दिया, ठीक है। उसके बाद है मिर्च का अचार, जलजीरा, नींबू, नमक, ये हमने एक में रख दिया। उसके बाद करेला, अदरक, आंवला, तो ऐसे हमने लिख दिए, ठीक है। आप पहले स्वाद के हिसाब से आप अपने अकॉर्डिंग लिखिए, ठीक है। तुम इस तालिका से कुछ नाम अपने मन से भी जोड़ सकते हो, तो मतलब आप चाहें तो इसमें अपने मन से भी यहाँ कुछ और भी लिख सकते हो, ठीक है। ओके, उसके आगे देखते हैं। देखिए यहाँ तक हो गया था। नीचे लिखे शब्दों को बोल कर देखो। अब ये नीचे शब्द हैं बांसुरी, बंसी, हंस, हंस, तो इनको हमने बोल के देखा। अब इसमें लिखा है नीचे दिए गए शब्दों में ये लिखना है या फिर ये बिंदु लगाओ। तो नीचे आपको कुछ शब्द दिख रहा है, ये देखिए ये, तो इसमें चांद और ये बिंदु दोनों मिसिंग हैं, तो आपको ये लिखना है। जैसे कि ये चा ये चाँद लिखा है तो इसमें हम ऊपर ऐसे कर देंगे तो ये चांद हो जाएगा, तो ये चंदन हो जाएगा, यहाँ बिंदी लगा देंगे। तो इसी प्रकार आपको ये सारी चीज़ें ये आपको खुद करना है, आप इसे खुद ट्राई कीजिए, ठीक है। और देखो, उसके बाद आपको देखना है कि आपने ये सही किया है या नहीं, आप अपने टीचर को दिखा सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो आपका ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ आया हो, अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you for watching.